बैंक में नौकरी की तलाश कर रहे युवाओं के लिए एहम सूच्टा बैंकिंग कार्मिक च्वैन संस्थान यानि की IBPS ने विभिन बैंकों में प्रबेशनरी ओफिसर यानि की पीओ की भरती के लिए नोटिफिकेशन जारी किया है जुसके तहट अब बैंक ओफ बडोदा, बैंक ओफ इंडिया, बैंक ओफ महरास्ट्रा, कैंडरा बैंक, सेंट्रल बैंक ओफ इंडिया, इंडियन बैंक, इंडियन ओवर्सीज, पंजाब नाश्चनल बैंक, पंजाब और सिंथ बैंक, यूको बैंक और यूनियर बैंक ओफ इंडिया में प्रबेशनरी ओफिसर, मैनेजमेंट ट्रेनी के पदों के लिए योग्य उमिद्वारों से कुल मिलाकर 4135 पदों के लिए आविदन की मांग की गई है अगर आप भी बैंक में नौकरी के इच्छा रखते हैं और आप पीओ के रूपे काम करना चाहते हैं तो जल्दी करें क्योंकि आविदन की प्रक्रिया 20 ओक्टूबर से ही शुरू हो गई है महीं 10 नवंबर तक आपके पास मौका है कि आप इन पदों के लिए IBPS.IN पर जाकर आविदन भर सकते हैं ये तो हो गई IBPS की तरफ से निकाली गई नोटिफिकेशन और आविदन करने की बात अब हम बात करेंगे IBPS की तरफ से निकाली गई इन रिक्तियों में आविदन करने की योगिता के बारे में IBPS की तरफ से जारी किये गए नोटिफिकेशन को अगर हम देखे तो इच्छोक उमिद्वारों का किसी भी स्ट्रीम से ग्राजवेट होना अनिवारे है इसके साथ ही अगर हम आयू सीमा की बात करें तो उमिद्वारों का 20 से 30 साल तक होना अनिवारे है उमिद्वारों का जन 2 अक्टूबर 1991 से पहले और 1 अक्टूबर 2001 के बात नहीं हुआ हो वही अभिहर्थियों का चैन, प्रिलिम्स, मेन और इंटर्व्यू के माधियम से किया जाएगा इसके साथ ही अगर हम आवेदन फीस की बात करें तो सामान्य, OBC और EWS वर्ग 850 रुपे उन्हें देने होंगे HCST और दिव्यांग के लिए 175 रुपे तैखिये गया है वही फीस का भुगतान, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, इंटरेट बैंकिंग, मोबाइल वैलिट से किया जा सकता है IBPS की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार प्रिलिम्स एक्जाम की तारीख 4 दिसंबर और 11 दिसंबर 2021 तैखिये गई है वही प्रिलिम्स एक्जाम की तारीख दिसंबर और जनवरी में तैखिये गई है इसके साथ ही मिल रही जानकारी के अनुसार मेंज एक्जाम अगले सा जनवरी में करवाये जा सकते हैं वही में इंग्जाम का रिजल्ट जन्वरी फर्वरी 2022 में आयो जित करवाया जा सकता है इसके साथ इंटर्व्यू की तारीक फर्वरी मार्च 2022 में तैकी गई है वहें उमिद्वारों का प्रोविज्णल एलोट्मेंट अप्रेल 2022 में किया जाएगा हाला कि IBPS ने ये पहली दफा पियों की नौकरी के लिए आवेदन की मांग नहीं की है बलकि इससे पहले भी विभिन सरकारी बैंकों में कलर्क के 7,855 पदों पर भरती के लिए आवेदन की प्रक्रिया IBPS कलर्क 2021 के अंतरगत पहले से चल रही है Institute of Banking Personal Selection ने 7,000 से अधिक कलर्क पदों के लिए आवेदन की आखरी तारीक 27 ओक्टूबर 2020 निर्धारित की है इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही तब तक लिए धन्यवाद